फाइनली हम अंदर घुस रहे हैं। काफ़ी खूबसूरत सा जगह है अंदर, देखिए कितना अच्छा है। जैसे ही हम अंदर आए हैं तो इस तरह से दिखता है। अभी हम आपको बैक करके दिखाते हैं कि क्या क्या है अंदर, और हम पूरी कोशिश करेंगे कि पूरी तरह से आपको पूरा NTR garden दिखा सकें। तो मेरी वही कोशिश रहेगी। तो मैं आपको बैक करके दिखाता हूँ अभी कैसा है सब। इसका सबसे पहले एक एंट्रेंस का बोर्ड दिखता है ऐसा, और ऐसे कुछ सीढ़ी वगैरह है काफ़ी खूबसूरत सा, और ऐसा कुछ झरना जैसा बनाया हुआ है वो दिखता है। आपको मैं क्लोज करके लेके जाके दिखाता हूँ। ये देखिए, क्लोज से देखिए ऐसा दिखता है। और इसके ऊपर भी यहाँ पे जा सकते हैं। तो अभी मैं ऊपर की तरफ जाऊँगा, तो ये सीढ़ी से अभी ऊपर जाएंगे। तो चलो ऊपर भी जाके देखते हैं। काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं ये NTR garden घूमने। काफ़ी पॉपुलर गार्डन है हैदराबाद में। ये देखिए हम ऊपर आ रहे हैं। अभी ऊपर से हम दिखाते हैं आपको थोड़ा। यही था जो मैं आपको दिखाना चाहता था। देखिए कुछ ऐसा दिखता है NTR garden पूरी तरह जब हम घुस जाते हैं। ये देखिए व्यू अंदर का, कितनी भीड़ है देखिए। मैं चाहूँगा जब भी आप हैदराबाद आओ तो एक बार ज़रूर NTR garden घूमने के लिए आइएगा। कैसा महसूस हो रहा है और क्या लग रहा है NTR garden में आने के बाद, कैसा लग रहा है?
जब मैं गार्डन में तो अभी जस्ट एंट्री हुआ है, लेकिन टिकट लेने से पहले जब मैं लाइन पे लगा था तब मेरे आगे 151 आदमी था। तो 151 आदमी का बाद मुझे टिकट मिला, तो मुझे आराम की ज़रूरत है।
हाँ।
10-15 मिनट बैठूंगा, उसके बाद घूमूंगा।
तो फ्रेंड यहाँ पे काफ़ी सारे यूनिट्स है, तो मैं सब कुछ कवर करने की कोशिश करूँगा यहाँ पे। आप वीडियो में बने रहिए। आप अगर वीडियो में बने रहोगे तो कुछ मिस नहीं करोगे, अगर स्किप करते हो तो काफ़ी कुछ मिस कर दोगे। मैं काफ़ी सब चीज़ें इस गार्डन के वन बाय वन में कवर करूँगा। ये देखिए desert garden में हम एंट्री कर रहे हैं, तो ये सबसे पहले मैं कवर करूँगा, तो मेरे साथ वीडियो में बने रहो। तो desert garden की ओर हम आगे बढ़ रहे हैं।
ये देखिए कैक्टस पेड़ से, कैक्टस जैसा ही कुछ दिखता है, कैक्टस पेड़ ही है, ऐसा कुछ दिखता है। देखिए कैक्टस का झाड़ कितना खूबसूरत बना हुआ है। इसको क्या बोलते हैं ये सब चीज़ को?
पौधा बोलते हैं।
नहीं नहीं पौधा नहीं, इसको अलग ही कुछ नाम बोलते हैं इसको। ये देख कितने सुंदरता से बनाया गया है ये सब बैठने के लिए, प्लस ऐसे पेड़, छोटे छोटे पेड़ है, तो कुछ बोलते हैं यार इसको, मेरे को पता नहीं क्या बोलते हैं। तो फ्रेंड्स आप मेरे पीछे देख ही सकते हो, काफ़ी सारे इंसेक्ट की स्टेचू बनाई है और सब इंजॉय कर रहे हैं बच्चे लोग। क्लोज करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये एक है, ये देखिए, ये देखिए मशरूम की स्टेच्यू, छोटी बच्ची सेल्फी लेते हुए। ये पेड़ को देखिए काफ़ी खूबसूरत से दर्शाया है गार्डन में। पूरी फैमिली यहाँ पे एंजॉय करते हुए, काफ़ी सारे फैमिली यहाँ पे आते रहते हैं और पूरी एंजॉय करते हैं। आप सामने देख सकते हो एक स्टैचू लीफ गार्डन बनाई हुई है, काफ़ी खूबसूरत।
और सबसे खूबसूरत चीज़ जो यहाँ पे desert garden में लोग देखने के लिए आते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। जस्ट मेरे पीछे एक फ्रूट स्टैचू है जो सबको पसंद है और सबको भाती है और यही लोग देखते हैं और सबको अच्छा भी लगता है। आपको मैं क्लोजली दिखाता हूँ क्या क्या है, कौन से कौन से फ्रूट्स लेके ये स्टैचू बनाई है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए बनाना स्टैचू और ये हमारा अनारस। काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं सब लोग। देखो फ्रूट्स के अंदर बच्चे लोग, और बैक से कुछ इस तरह से दिखता है ये फ्रूट स्टैचू। ये देखिए ये फ्रूट स्टैचू कुछ इस तरह से दिखता है, काफ़ी खूबसूरत। I hope आपको पसंद आया होगा ये desert garden. और अभी हम नेक्स्ट यूनिट में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये मैंने अभी आपको desert garden कवर किया है। desert garden में इतना ही है। तो फ्रेंड्स अभी दूसरे यूनिट की तरफ बढ़ रहे हैं। अभी मैं आपको दूसरे यूनिट भी घुमाता हूँ, देखता हूँ कि कौन सा है अभी इधर। तो चलिए।